तो आज एक इंपोर्टन टॉपिक पर बात करेंगे क्या रूट कनाल पॉसिबल है प्रेटन फीमेल्स में की नहीं जी हां काफी प्रेटन फीमेल्स में ये प्राबलम आ जाती है कि उनको ये लगता है कि अगर कोई भी टाइप का दवाई लेंगे या फिर कोई भी टाइप का इंजेक्शन लगवाएंगे तो हमारे फीटस के लिए बहुत हमफुल रहेगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है अगर आपको रूट कनाल है और आप जरूरत है और अगर आप दर्द में हैं आपको बहुत जादा दर्द हो रहा है तो इंस्टेट की आप उसको सहन करें और हर दिन उस चीज से जूजे इस से अच्छा है कि आप रूट कनाल करवा लें हम किस्कों में हैं तो काफी बार हम लोग जब प्र bak हम प्रोट में करते हैं तो दोकटर्स के पास हम अल्टर संवन करना जाते हैं तो फेस्ट मोथें सब्सक्राइं नहीं इस तरीके की छीजे ना करें जो कि आपकी बॉड़ी इसमें इसमें नहीं करने होती है और इधर उ तूथ पेन में है, अगर आपके दानत में एक्स्ट्रीम पेन है, तो क्या उस टाइम पर रूट केनल करा सकते हैं? ये भी आपके काफी लोगों के मन में डाउट आता है, तो जी, प्रॉब्लम ये है कि जो फर्स टाइमस्टर में है, हम जब हमारे जब टूथ में पेन होता है, तो हमारे बॉड़ी में केमिकल मेडियेटर्स आप इंफ्लमेशन रिलीज होते हैं, और काफी जदा हॉर्मोनल च तो आप अमोकसिसलीन 500MG और पैरसिटमाउज 650MG अराम से ले सकते हैं, दूरिंग दे फर्स मान जब आपको पेन हो रहा है, अमोकसिसलीन 500MG is totally safe for pregnant females, और उसको दिन में आप तीन बार ले सकते हैं, तीन दिन के लिए, तो उसमें क्या होगा, आपकी अपकी अपकी पेन और infection reduce हो जाएगी, जैसे आपका one and a half to two months होता है, आप जब second trimester में आते हैं, तीन महीने के बाद में भी, अगर आपका pain subside हो गया तो ठीक है, पहले में आपने जो medicines ले, तो अगर आपका pain subside नहीं होता है, तीन महीने के लिए, तो third महीने में जब आपका second trimester चालू होगा, उस कोई problem नहीं आई, पेशेंट को, पेशेंट को extreme pain हो रहा था, lower 3646 region में, जो lower molar tooth होता है, तो मैंने पेशेंट को यह advice किया, कि आप root canal कराई है, और आसवाशन देना बहुत जरूरी है, और डॉक्टर के पर trust होना बहुत जरूरी है, तो जो भी मैंने root canal किया, मैंने one time local anesthesia दिय और prior मैंने patient को antibiotic दिया, 625 mg, जो हमारा amoxicillin 500 mg, plain, बिना clavulinic acid वाला मैंने amoxicillin दिया एक दिन पहले, then patient को बुलाया, उसका एक बार block दिया, और काफी time तक patient को wait कराया, 25 minutes तक ताकि आच्छे से block हो जाए, और single sitting मैंने RCT की ताकि patient को दोबार आना आना पड़िया, अब दे 3 महने तक बच्चे की बहुत जादा care करनी होती है, और mother से बच्चा बिल्कूल अलग नहीं हो पाता है, उस time पे हम patient को second sitting के लिए बलाएं, या फिर आप दुबारा से root canal उस time पे अगर आप करने लिए बुलाया, तो काफी दिक्कते आती हैं, तो better है कि अगर infection जादा नहीं थोड़ा delay भी हो जादे तो इस case में चलता है, युजिली आई गिव इमीरिटली लेकिन इस तरीके से हम pain से बच सकते हैं, ठीक है, अब काफी लोग बोलता है कि इस हम दात निकाल देंगे, दात निकाल देंगे, वैसे करते का तो पूरी pregnancy उनकी निकल जाती है, और वो pregnancy के time पे और pregnancy के बाद में भी सफर करते हैं, ऐसे काफी लोग के साथ हुआ है, मतलब कि दात में दर्जो रहता है, वो रही जाता है, उसके बाद बच्चा जब डिलीवर हो जाता है, तब भी patient को time नी मिलता है, डॉक्टर के बास जाने के पास, तो बिल्कुल problem ना आए, इसलिए अगर थोड़ा से pain है, तो pregnancy के पहले, अगर आपको कुछ pain वगरा है, तो उस time पे अगर आप planning कर रहे हैं, तो एक बाद teeth check-up ज़रूर करवा लीजिएगा, planning करने के पहले, क्योंकि उस time पे अगर आपको कुछ problem होती है, तो यह सब आपको दिकते face करने पड़ती है, तो dental check- before planning any pregnancy, and during pregnancy अगर हो जाती है, तो आप RCT करवा सकते हैं, second trimester में, काफी safe रहता है procedure, और आप पुछेंगे कि RCT में X-ray लेना होता है, तो आप हमारे dentist के पास एक lead apparent होता है, वो lead apparent पहना कि आपका X-ray लिया जाता है, और अगर आप lead apparent नहीं भी है, तो उसका X-ray exposure amount है, बहुत ही जादा less, dental का X-ray, वो semi तरहता है इस region में, secondary traditions रहती है, लेकिन that will not affect your fetus, so till then अगर यह वीडियो पसंदा है, तो do like, share, subscribe, bye, good day.